अज हम लोग चैनल मैफ्किल्स वित नाजिया आज हम लोग सिखेंगे what problem z keywords एडिशन के, ठीक है guys, एडिशन के कीवर्ट क्या क्या होते हैं, जिससे हम वर्ड प्रॉब्लम को पहचान सके हैं, किसमें हमें एडिशन करना है, प्लस करना है, या माइनस करना है, ठीक है guys, सभी को ये परिशानी आती है, कि वर्ड प्रॉब्लम को देखते हैं, तो हमें ये स पहचांसा की questions में किसमें हमें addition करना है या फिर subtraction करना है ठीक है guys मैंने पिछली वीडियो उसके winner का नाम screen पर दिया है आप लोग वीडियो को ध्यान से देखते रहिए और next question आने पर comment box में अपने नाम के साथ आंसर दें ठीक है guys चलिए let's start the video सबसे पहले हम keywords देखेंगे आज मैं सभी को addition वाले keyword सिखाने वाली हूँ ठीक है guys subtraction वाले keyword हम लोग next video में सिखेंगे देखिए यहाँ पर है first में all together अगर यह word किसी question में आता है तो आप लोग इस word को देखकर उस question को समझ सकते हैं कि इस word problem में हमें क्या करना है addition करना यानि plus करना है इसी तरह कि मैंने यहाँ पर सभी keywords दिये हुए हैं देखिए added to, in all, increased by, total, both, more, combined, add ठीके guys अब इसको हम लोग कुछ example से सीखेंगे देखिए first example हम लोग देखेंगे first question में दिया हुआ है रोहानी bought six more apples then she bought two more now देखिए guys यहाँ पर पूरे question में हमें एक keyword नजर आया है more ठीके यहाँ पर देखिए इन सभी keywords में से एक keywords मिला हमें कौन सा more सभी को दिखाई दिया अब more हमने देखा है इसलिए हम more के लिए क्या करेंगे मैं आपको बताया कि अगर यहां पर यह keywords होगे तो इस question में हम लोग क्या करेंगे addition करेंगे plus करेंगे ठीके guys यहाँ पर more आया इसलिए हम question में क्या करेंगे plus सबसे पहले देखिए बोट six apples लिखा है तो हमने six लिख दिया नीचे लिखा है two both more apples उसने two और खरीदे है इसलिए two नीचे लिख दिया six or two को eight करेंगे तो हम यहाँ पर answer क्या आएगा eight ठीकिए गाईज next example देखिए आप लोग there are five red crowns and eight yellow crowns how many crowns are there in all अब यह हमें second keyword मिल गया देखिए guys first वाले में हमने more देखा था यहाँ पर then second वाले में हमें क्या मिल गया in all अब एसा हमें keywords दिखाई दे रहा है जो मेन आप लोगों को यहाँ पर सभी keywords बताए हैं आप लोग इन keywords को लिख लीजिए और अच्छे से याद कीजिए अगर इन keywords में से कोई भी keywords आता है तो आपको addition करना है ठीके ना guys अभी हम लोगों ने क्या देखा in all यह रहा यह हमें 5 लिख लिया second दिया है 8 yellow crowns तो हमने 8 नीचे लिख दिया दोनों को 8 करा 548 को answer क्या है 13 crowns ठीके ना guys next question देखे examples के लिए Tina has 18 toys and her sister he has 14 toys how many toys have the two sisters all together देखे हमें यहाँ पर third keyword मिला है कौन सा all together सभी को दिखाए दे रहा है all together यहाँ पर मैंने keywords में दिया है all together देखें गाइस यह रहा all together मिला सभी को all together अब next question देखेंगे हम लोग देखें अब यहाँ पर Tina has 18 toys लिखा है तो यहाँ पर हमने 18 को उपर लिख दिया next यहाँ पर लिखा है उसकी sister ने 40 toys है उसके पास तो यहाँ पर 40 लिख दिया अब दोनों के पास total कितने toys होगा guys उसे हम add करेंगे क्यों add करेंगे मैंने सभी को बताया हमें keywords मिला है all together ठीक है guys इस keywords को पहचानिये मैंने जितने भी addition की keywords दियें आप लोगों को वो सभी याद करने होंगे क्योंकि अगर आप लोग उन keywords को याद कर लेंगे तो question को देखते ही आप लोग पहचान जाएंगे किसमें हमें addition करना है या subtraction करना है ठीक है ना guys subtraction की keyword मैं आपको next वीडियो में बताऊंगी उससे आपको अच्छे से समझ आ जाएगा कि addition की keywords क्या होते है और subtraction की keywords क्या होते है ठीक है ना guys अब सभी को समझ में आया होगा आज के addition keywords क्या होते हैं हम ने सिखा एक more वाला ठीक है गाइस देखे गाइस हम लोगोंने एक सिखा more वाला keyword second सिखा in all वाला keyword third सिखा all together ठीक है यह तीन keywords को मैंने जैसे सिखा है यह से बाकी के सभी keywords कोशन में आ सकते हैं आप लोगों को उनको देखकर पहचानना है और इन keywords को आपको अच्छे से याद करना है ठीक है ना guys अगर आप लोगों को आज की मेरी वीडियो पसंद आई तो प्लीज उसे लाइक शेयर कमेंट जरूर करें और अगर मेरे चैनल पर नए है तो प्लीज उसे चैनल को सब्सक्राइब कर लें मिलते हैं आप से नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाई guys करें सब्सक्राइब करें समय करें लो तो आप में झालवा लोगों करें से लेज़ उसे जिल पन्हें मेरे उसे लागत ही आप सक्स्क्तार लुड़न चाहते तो इपके जपके लिए